नमस्कार, Chanakya IAS academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम समाचार पत्रों में प्रकाशित उन विभिन्न संपादकीय पर विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे जो परीक्षा के दृष्टिकोण से उपयोगी हैं। इस क्रम में वीडियो की शुरुआत करते हैं इस प्रश्न के साथ। प्रश्न है कि अफगानिस्तान में चल रही स्थायी शांति प्रक्रिया में भारत की भूमिका पर प्रकाश डालें। चलिए अब हम देखते हैं कि आज संपादकीय के अंतर्गत किन संपादकीय को शामिल किया गया है। आज दो संपादकीय को शामिल किया गया है। पहला, government needed to do more to stop permanent damage. इस संपादकीय को Financial Express से लिया गया है। वहीं इसमें इनपुट के रूप में इंडियन एक्सप्रेस में प्रकाशित आज के संपादकीय को भी शामिल किया गया है। यह संपादकीय gs paper थर्ड में शामिल विषय इकोनॉमिक एंड सोशल डेवलपमेंट के लिए महत्वपूर्ण है। वहीं दूसरा संपादकीय जिसका शीर्षक है ओपन द conversation, इस संपादकीय को लिया गया है इंडियन एक्सप्रेस से और यह संपादकीय gs paper सेकंड में शामिल विषय गवर्नेंस के लिए महत्वपूर्ण है। इन संपादकीय पर विस्तार पूर्वक चर्चा से पूर्व देखते हैं कि कल पूछे गए प्रश्न का सही जवाब क्या है। कल जो प्रश्न पूछा गया था वह प्रश्न है कि नोबेल शांति पुरस्कार के संबंध में निम्न पर विचार करें। पहला, विश्व खाद्य कार्यक्रम, दूसरा यूरोपियन यूनियन और तीसरा जलवायु परिवर्तन पर अंतर सरकारी पैनल। उपयुक्त में से नोबेल पुरस्कार मिला है। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। विश्व खाद्य कार्यक्रम को 2020 का नोबेल पुरस्कार मिला है। वहीं यूरोपियन यूनियन को 2012 ईस्वी में, जबकि जलवायु परिवर्तन पर अंतर सरकारी पैनल को 2007 ईस्वी में नोबेल पुरस्कार दिया गया है। अब विस्तार पूर्वक हम हर एक संपादकीय पर चर्चा करते हैं। आज का पहला संपादकीय जिसका शीर्षक है government needed to do more to stop permanent damage. इस संपादकीय का आधार है तिहत्तर हजार करोड़ रुपए के प्रोत्साहन पैकेज की घोषणा, और यह घोषणा की गई केंद्रीय वित्त मंत्री के द्वारा। केंद्रीय वित्त मंत्री ने कल यानी सोमवार को तिहत्तर हजार करोड़ रुपए के प्रोत्साहन पैकेज की घोषणा की, जिसका उद्देश्य कोविड नाइनटीन महामारी से प्रभावित अर्थव्यवस्था में निवेश एवं मांग इन दोनों के स्तर में बढ़ोतरी करना है। अब हमें यह पता है कि कोविड नाइनटीन महामारी के प्रसार को रोकने के लिए संपूर्ण देश में लॉकडाउन की घोषणा की गई थी।
और उसके बाद से लॉकडाउन के नियमों में ढील दी जा रही है, परंतु इस प्रक्रिया में आर्थिक क्रियाकलाप बुरी तरीके से प्रभावित हुए और अर्थव्यवस्था किस तरीके से प्रभावित हुई है उसका उदाहरण है चालू वित्त वर्ष यानी कि 2020-21 की पहली तिमाही में आर्थिक वृद्धि में 23% का संकुचन होना। तो आर्थिक क्रियाकलाप में जो धीमापन है उसको दूर करने के लिए हालांकि सरकार ने मई में 20 लाख करोड़ रुपए के आत्मनिर्भर भारत प्रोत्साहन पैकेज की घोषणा की थी और इसी प्रक्रिया का एक भाग है तिहत्तर हजार करोड़ रुपए के प्रोत्साहन पैकेज की घोषणा। चलिए देखते हैं कि यह जो प्रोत्साहन पैकेज की घोषणा की गई तो उसके अंतर्गत कौन-कौन सी महत्वपूर्ण घोषणाएं हैं। जो पहली घोषणा है वह है एलटीसी यानी कि लीव ट्रेवल कंसेशन से संबंधित। क्या होता है leave travel concession? Leave travel concession यह एक भत्ता होता है जिसका उपयोग कर्मचारी चार वर्ष में अपनी पसंद के स्थान पर जाने या उसकी यात्रा में कर सकते हैं और उसके साथ ही चार वर्ष में कर्मचारी एक बार अपने गृह राज्य की यात्रा में भी इस भत्ते का प्रयोग कर सकते हैं। अब एलटीसी मतलब लीव ट्रेवल कंसेशन के बदले यह जो प्रोत्साहन पैकेज है इसमें यह घोषणा की गई है कि इसके बदले नगद वाउचर मिलेगा कर्मचारियों को और यह जो नगद वाउचर प्राप्त होगा वह आयकर से उसको छूट प्राप्त होगी। इस वाउचर का इस्तेमाल कर्मचारी गैर खाद्य उत्पाद में ही करेंगे। इसका मतलब यहां पर यह है कि इस वाउचर का उपयोग होगा कंज्यूमर गुड्स में और वैसे गुड्स में जिस पर जीएसटी की दर 12% या उससे ज्यादा है। तो मतलब यहां पर यह है कि इस वाउचर का इस्तेमाल टेलीविजन सेट, एसी जैसे जो गैर खाद्य उत्पाद हैं उसी को खरीदने में कर्मचारी कर सकते हैं। उसके अलावा इसमें कुछ शर्तें भी हैं। शर्त क्या है वो देखें कि इस एलटीसी वाउचर का इस्तेमाल वही कर्मचारी कर सकेंगे जिन्होंने 2018 से 21 की इस अवधि में एलटीसी का इस्तेमाल नहीं किया है। उसके अलावा यह सुविधा उन्हीं कर्मचारियों को प्राप्त होगी जो निर्धारित एलटीसी से तीन गुना खर्च करेंगे। उसके अलावा यह जो खरीदारी की जाएगी वह जीएसटी पंजीकृत विक्रेता से ही की जाएगी और यह खरीदारी करनी है कब तक? 31 मार्च 2021 तक।
वहीं जो सेंट्रल पब्लिक सेक्टर इंटरप्राइजेस और जो बैंक्स के कर्मचारी हैं उनको एलटीसी मतलब लीव ट्रेवल कंसेशन के बदले उनको नगद मिलेगा, ना कि नगद वाउचर मिलेगा। ठीक है, अब यहां पर यह है कि यह जो पहली घोषणा है लीव ट्रेवल कंसेशन वाउचर से संबंधित, तो इससे बाजार में उपभोक्ता की मांग की राशि क्या हो सकती है? तो देखें, यह जो दिख रहा है आपको अट्ठाईस हजार करोड़ रुपए उपभोक्ता की मांग हो सकती है। लेकिन यहां यह बात ध्यान देने की है कि केंद्र सरकार के द्वारा जो एलटीसी से संबंधित घोषणा की गई है, तो उसके आधार पर उपभोक्ता मांग की राशि कितनी है? उन्नीस हजार करोड़ रुपए। ठीक इसी तरह की घोषणा अगर राज्य सरकार के द्वारा की जाती है तो उसके आधार पर उपभोक्ता मांग की राशि कितनी होगी? नौ हजार करोड़ रुपए। तो केंद्र और राज्य दोनों के उपभोक्ता मांग की राशि को जोड़ने के बाद कुल उपभोक्ता मांग की राशि कितनी हो रही है? अट्ठाईस हजार करोड़ रुपए। प्रोत्साहन पैकेज के अंतर्गत जो दूसरी घोषणा है वह है सभी अधिकारियों और कर्मचारियों को दस हजार रुपए का अग्रिम देने का फैसला, और दस हजार रुपए का यह अग्रिम प्रीपेड रुपए कार्ड के रूप में होगा और यह जो अग्रिम दिया जाएगा वह ब्याज मुक्त होगा और दस किस्तों में उसे वापस करना होगा। रुपए कार्ड से भुगतान करने पर जो शुल्क लगेगा उस शुल्क का वहन सरकार के द्वारा किया जाएगा और दस हजार रुपए के इस अग्रिम राशि को इकतीस मार्च दो हजार इक्कीस तक खर्च करना होगा। अब प्रोत्साहन पैकेज के अंतर्गत यह जो दूसरी घोषणा की गई है तो इसके अनुसार उपभोक्ता मांग की राशि होगी कितनी? आठ हजार करोड़ रुपए की। लेकिन यहां फिर यह बात ध्यान देने की है कि केंद्र सरकार के द्वारा यह जो दस हजार रुपए अग्रिम देने की घोषणा की गई है तो इसके द्वारा उपभोक्ता मांग की राशि कितनी होगी? चार हजार करोड़ रुपए की। और अगर राज्य सरकार ठीक इसके पचास प्रतिशत की घोषणा करती है तो फिर उसके उपभोक्ता मांग की राशि कितनी होगी? चार हजार करोड़ रुपए। और यह दोनों मिलाकर कितना हो रहा है? आठ हजार करोड़ रुपए। चलिए अब हम बात करते हैं तीसरी घोषणा की। वह क्या है? वह है पूंजीगत व्यय की।
पूंजीगत व्यय का अर्थ है अवसंरचना का निर्माण या अवसंरचना के निर्माण में किया जाने वाला व्यय, जैसे सड़क, जलापूर्ति, शहरी विकास, उपकरण निर्माण, रक्षा ढांचा आदि। अब देखें, इस पूंजीगत व्यय के अंतर्गत जो प्रोत्साहन पैकेज है वह कितने की है? वह सैंतीस हजार करोड़ रुपए की, जिसमें से बारह हजार करोड़ रुपए दिया जाएगा किनको? राज्यों को। और राज्यों को यह जो बारह हजार करोड़ रुपए दिए जाएंगे यह भी ब्याज मुक्त होगा और इसका भुगतान राज्य को करना है पचास वर्ष में। और बारह हजार करोड़ रुपए का जो वितरण होगा वह किस प्रकार होगा, जरा देखिए। सोलह सौ करोड़ रुपए पूर्वोत्तर राज्यों को मिलेगा, नौ सौ करोड़ रुपए हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड राज्य को मिलेगा, पचहत्तर सौ करोड़ रुपए शेष राज्यों को मिलेगा, जबकि शेष दो हजार करोड़ रुपए उन राज्यों को प्रदान किया जाएगा, उन राज्यों को दिया जाएगा जिन्होंने पहले से चली आ रही जो सुधार संबंधी योजनाएं हैं उसके लक्ष्य को प्राप्त कर लिया है। वहीं सैंतीस हजार में से पच्चीस हजार करोड़ रुपए का पूंजीगत व्यय किया जाएगा किसके द्वारा? केंद्र की सरकार के द्वारा, मतलब केंद्र सरकार द्वारा। और यह जो पच्चीस हजार करोड़ रुपए है यह चालू वित्त वर्ष मतलब दो हजार बीस इक्कीस में पहले से तय किए गए चार पॉइंट एक तीन लाख करोड़ रुपीस के पूंजीगत व्यय से पूर्ण रूप से अलग होगा। अब हमने यह देख लिया है कि प्रोत्साहन पैकेज का जो उद्देश्य है कि मांग और निवेश इन दोनों के स्तरों में वृद्धि हो, तो यहां पर हम यह देख रहे हैं कि मांग के स्तर में कैसे वृद्धि कराने की बात की गई है। इसके अंतर्गत सरकारी कर्मचारियों के हाथों में पैसे देने की बात की जा रही है और सरकारी कर्मचारी उन पैसों को व्यय करें इसके लिए उन्हें प्रोत्साहित किया जा रहा है। वहीं निवेश के स्तर में वृद्धि करने के लिए पूंजीगत व्यय में बढ़ोतरी की जा रही है और यह जो व्यय है यह दोनों स्तरों पर होगा, मतलब केंद्र सरकार के भी स्तर पर और राज्य सरकार के भी स्तर पर। अब यहां पर यह बात है कि प्रोत्साहन पैकेज की आखिर आवश्यकता क्यों पड़ी, तो देखते हैं उसके कारणों को। आरबीआई के अध्ययन के अनुसार भारतीय उपभोक्ताओं का विश्वास ऐतिहासिक रूप से निम्न स्तर पर बना हुआ है। इसका अर्थ क्या है? इसका अर्थ यहां पर यह है कि भारतीय उपभोक्ता अब काफी संयमित रूप से व्यय या खर्च करना चाहते हैं, जिसका कारण है रोजगार की अनिश्चितता और आय का काफी सीमित हो जाना। वहीं आगे देखें कि यह सही है कि अर्थव्यवस्था में सुधार के संकेत दिख रहे हैं, क्योंकि हालिया जारी इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन मतलब औद्योगिक उत्पाद सूचकांक के अगर हम आंकड़ों पर गौर करें तो हम यह देखते हैं कि जून के महीने में जहां औद्योगिक क्रियाकलाप में 15.7% का संकुचन था, वहीं संकुचन का यह जो स्तर है वह गिरा और जुलाई में कहां पर पहुंचा 10.4% पर, और अगस्त महीने में इस संकुचन में और कमी आई और वह कितना हुआ 8%। लेकिन अब प्रश्न यहां पर यह है कि अर्थव्यवस्था में सुधार के जो संकेत दिख रहे हैं क्या वो सतत रूप से जारी रहेंगे? और दूसरा सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न है कि त्योहार के मौसम के बाद क्या अर्थव्यवस्था की यह जो गति है वह धीमी हो जाएगी? वहीं एक और महत्वपूर्ण बात, वो क्या? वह यह कि अगर यह बात कही जा रही है कि कोविड 19 से पूर्व की स्थिति को प्राप्त कर लेंगे, तो अगर कोविड 19 से पूर्व की स्थिति को प्राप्त कर भी लिया गया तो वह स्थिति पर्याप्त नहीं है। वह क्यों, वो देखिए, वह इसलिए क्योंकि अगर जीडीपी के आंकड़ों की बात करें तो पिछले वित्तीय वर्ष मतलब 2019-20 में यह वृद्धि कितनी थी, 4.2%, और वहीं पिछले वित्तीय वर्ष 2019-20 के जो अंतिम तिमाही है उसमें जीडीपी में क्या थी वृद्धि दर, 3.2%। तो मतलब यहां पर है कि कोविड 19 की पूर्व की स्थिति भी संतोषजनक नहीं थी। तो कुल मिलाकर एक ऐसी आर्थिक स्थिति मौजूद है जिसमें कि वृद्धि दर में संकुचन है, रोजगार सृजन के अवसरों की कमी है और आय के स्रोत सीमित हैं। अब वहीं अगर हम प्रोत्साहन पैकेज की समीक्षा करें तो यह बात कही जा रही है कि इस प्रोत्साहन पैकेज के द्वारा हाउस होल्ड या गृहस्थ के व्यय में वृद्धि होगी और व्यय में इस वृद्धि से सरकार के जीएसटी संग्रह में वृद्धि होगी और जीएसटी संग्रह में यह वृद्धि सरकार के आय कर संग्रह में जो कमी हुई है उसकी क्षतिपूर्ति करेगी। क्योंकि हमें यह पता है कि लीव ट्रेवल कंसेशन वाउचर में यह अनिवार्य है कि जो खरीदारी करनी है वह उन्हीं विक्रेताओं से करनी है जो जीएसटी के अंतर्गत पंजीकृत है। वहीं यह जो दस हजार रुपए का ब्याज रहित अग्रिम जो दिया, दिया जाएगा उसके अंतर्गत भी क्या प्रावधान है कि रुपए कार्ड का इस्तेमाल करना है। तो मतलब यहां पर यह है कि यह भी जीएसटी के दायरे में आ जाएगा। तो वर्तमान समय की अगर हम बात करें तो उपभोग में वृद्धि या जो उपभोग में वृद्धि की बात की जा रही है तो उपभोग में वृद्धि तभी संभव है जबकि निवेश हो, क्योंकि निवेश करने से ही रोजगार का सृजन होगा और रोजगार सृजन के बाद ही उपभोग में वृद्धि होगी। और इस निवेश के संदर्भ में अगर हम निजी क्षेत्र की बात करें तो वर्तमान में निजी क्षेत्र के पास पूंजी की उपलब्धता नहीं है।
वहीं निजी क्षेत्र अभी उधार लेने में भी सक्षम नहीं है। तो फिर निवेश का भार या उत्तरदायित्व तो किस पर पड़ता है? सरकार पर पड़ता है। और इसी को देखते हुए केंद्र सरकार ने यह निर्णय लिया क्या कि अगले 50 वर्ष के लिए राज्यों को 12,000 करोड़ रुपए दिया जाएगा, किसके लिए? पूंजीगत व्यय के लिए। लेकिन अब देखिए यहां पर क्या शंका है। शंका यह है कि राज्य कहीं इन 12,000 करोड़ रुपए का इस्तेमाल जो परियोजनाएं चल रही है उस मौजूदा परियोजना में कर सकते हैं या अपने लंबित बकायों के भुगतान में कर सकते हैं। वहीं केंद्र सरकार के अगर 25,000 करोड़ रुपए की बात करें तो यहां पर यह है कि अगर केंद्र सरकार इस 25,000 करोड़ रुपए का पूंजीगत व्यय करना चाहती है तो सरकार के लिए यह आवश्यक है कि जल्द से जल्द प्रोजेक्ट को शॉर्टलिस्ट करे, उसकी सूची बनाए, उससे संबंधित संविदा को जारी करे और पूंजीगत व्यय के लिए आवश्यक जो भर्ती है उस भर्ती की प्रक्रिया को शुरू करे और उसे संपादित करें। वहीं एक महत्वपूर्ण और रोचक बात क्या है, जरा उस पर गौर करें। अगर बैंकों की बात करें आज के समय के, तो बैंकों के पास अधिशेष है और यह अधिशेष किस संदर्भ में है? तो बैंक में जो लोग डिपॉजिट कर रहे हैं उस डिपॉजिट की तुलना में बैंक कम ऋण दे रहा है। तो मतलब यहां पर यह है कि बैंक के पास अभी अधिशेष मौजूद है। सलाह के रूप में यह बात कही गई कि बैंक के पास जो यह पूंजी है सरकार इसका उपयोग कर सकती थी। सरकार उसका उपयोग कैसे करेगी? तो देखिए यह जो पूंजी है वह पूंजी किसकी है? उपभोक्ताओं की पूंजी है, कंज्यूमर की है। तो सरकार को क्या करना चाहिए था कि सरकार अपनी तरफ से एक बॉन्ड जारी करती और यह जो बॉन्ड है वह बॉन्ड कैसा होता है? Tax free. टैक्स फ्री का मतलब यहां पर यह है कि इस बॉन्ड को जो खरीदता और जब इस बॉन्ड की परिपक्वता अवधि पूरी होती और परिपक्वता अवधि के बाद जो उपभोक्ता बॉन्ड को खरीदे थे उन उपभोक्ताओं को इससे जिस ब्याज की प्राप्ति होती उस पर किसी प्रकार का कोई कर नहीं लगता। तो यहां यह सलाह दी गई कि बैंक के पास उपभोक्ताओं की जो पूंजी है, सरकार क्या करती कि सरकार टैक्स फ्री बॉन्ड जारी करती, उपभोक्ता उसे खरीदते, तो इस मार्ग से सरकार के पास पूंजी की उपलब्धता बढ़ जाती।
वहीं निष्कर्ष रूप में अब हम यह बात कह सकते हैं क्या कि 2020-21 मतलब चालू वित्त वर्ष में जीडीपी में 10% का संकुचन होगा, जैसा कि आरबीआई ने मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की बैठक के बाद जो निर्णय लिए गए उसकी घोषणा के क्रम में यह बात कही। अब सरकार के लिए चिंता की बात यह नहीं होनी चाहिए कि राजकोषीय घाटे में वृद्धि होगी, चिंता की बात यह नहीं होनी चाहिए कि मुद्रा स्फीति में बढ़ोतरी होगी, बल्कि सरकार को रोजगार सृजन के कौन-कौन से अवसर होंगे और रोजगार सृजन के अवसरों में कैसे बढ़ोतरी होगी, कैसे वृद्धि होगी, यह चिंता करनी चाहिए। क्योंकि अगर हम क्षमता उपयोग की बात करें, मतलब कि जो उत्पादन इकाई है उन उत्पादन इकाइयों के अगर क्षमता उपयोग की बात करें तो 2019-20 वित्तीय वर्ष के अंतिम तिमाही में देखें क्षमता उपयोग कितनी थी, 69.9%, मतलब लगभग 70% की। वहीं 2020-21 मतलब चालू वित्त वर्ष की पहली तिमाही में यह जो उत्पादन इकाइयां हैं उन इकाइयों के क्षमता उपयोग की बात करें तो उसमें गिरावट हुई है और वह घटकर कहां पर आ गई है, 47.3%। और यह कि चालू वित्त वर्ष 2020-21 की दूसरी तिमाही में क्षमता उपयोग में वृद्धि होगी, ठीक है वृद्धि होगी, परंतु यह जो वृद्धि होगी वह 2019-20 के अंतिम तिमाही के स्तर से कम ही होगा। अब सरकार ने सोमवार को अर्थव्यवस्था के लिए आवश्यक जिस प्रोत्साहन पैकेज की घोषणा की है, तो अर्थव्यवस्था की मौजूदा स्थिति में सुधार के लिए एक व्यापक नीति की आवश्यकता है। तो सरकार से यह आशा है कि सोमवार को घोषित जो प्रोत्साहन पैकेज है, यह प्रोत्साहन पैकेज व्यापक स्वरूप में अर्थव्यवस्था की गति में सुधार के लिए सरकार के द्वारा जो नीति अपनाई जाएगी उसकी दिशा में पहला कदम है। अब हम बढ़ते हैं अपने दूसरे संपादकीय की ओर, जिसका शीर्षक है ओपन the conversation, और इस संपादकीय का आधार है कोविड नाइनटीन टीका वितरण प्राथमिकता। मामला यह है कि पिछले महीने राज्यसभा में केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री ने यह बात कही कि 2021 के प्रारंभ में कोरोना वायरस के विरुद्ध टीका उपलब्ध हो जाएगा, लेकिन उन्होंने यह बात नहीं कही कि कोविड नाइनटीन टीका के उपलब्ध हो जाने के बाद कब तक कोविड नाइनटीन के विरुद्ध सार्वभौमिक टीकाकरण के लक्ष्य को प्राप्त कर लिया जाएगा।
इसके बाद उन्होंने इस रविवार को इसी से संबंधित एक बयान दिया। उन्होंने यह बात कही कि कोविड 19 टीकाकरण में प्राथमिकता तय की जाएगी कि किसका टीकाकरण पहले हो, और इसके लिए दो आधार हैं। वो आधार क्या है? पहला आधार यह है कि कोविड 19 के विरुद्ध जो कार्य किया जा रहा है उसमें किसको ज्यादा जोखिम का सामना करना पड़ रहा है। वहीं दूसरा कि कौन व्यक्ति गंभीर रोग से ग्रसित है और किसमें मृत्यु का जोखिम ज्यादा है। तो इन दो आधारों पर कोविड 19 टीकाकरण की प्राथमिकता तय की जाएगी। अब देखें, अगले कुछ महीनों में सरकार के द्वारा टीकाकरण से संबंधित जो नीति है उसको बनाया जाएगा। लेकिन जो महत्वपूर्ण प्रश्न है, प्रश्न यहां पर यह है कि अगर स्वास्थ्य कर्मियों को प्राथमिकता दी जाएगी तो फिर उसमें किनको प्राथमिकता मिलेगी? क्या डॉक्टर को या नर्स, जो वार्ड अटेंडेंट है, एंबुलेंस ड्राइवर है उनको? उसके अलावा समाज में जो वृद्ध हैं उनको प्राथमिकता दी जाएगी या युवाओं को प्राथमिकता दी जाएगी, या झुग्गी या जो कंजेस्टेड एरिया है उसमें रहने वालों को प्राथमिकता दी जाएगी। अब यहां पर यह है कि प्राथमिकता देना या व्यक्ति या व्यक्ति समूह का चयन करना इतना आसान कार्य नहीं है। इसीलिए संपादकीय में यह बात कही जा रही है कि टीकाकरण के संदर्भ में प्राथमिकता किसको दी जाए, इसके लिए सरकार विशेषज्ञों से सलाह मशवरा करे, उनके साथ वार्ता करे। अब विशेषज्ञों में महामारी विशेषज्ञ, अर्थशास्त्री और सामाजिक जो वैज्ञानिक हैं वो हो सकते हैं। वहीं टीकाकरण के संदर्भ में जो डब्ल्यू एच ओ का दिशा निर्देश है वो क्या है वो देखें। डब्ल्यू एच ओ के दिशा निर्देश के अनुसार टीकाकरण में जब प्राथमिकता देने की बात की जाती है तो जो उसका आधार है वह आधार वैज्ञानिक साक्ष्य के साक्ष्य पर होना चाहिए और विशेषज्ञता पर होनी चाहिए। और टीकाकरण में प्राथमिकता किसको दी जाए, इसके लिए जो प्रक्रिया अपनाई जाए वो उस वह पारदर्शी रहे, उत्तरदायित्वपूर्ण रहे और पक्षपात रहित रहे। इसी को ध्यान में रखते हुए अमेरिका में Center for Disease Control and Prevention के द्वारा National Academies of Science, Engineering and Medicine के द्वारा सलाह मशवरा की गई और दोनों के मध्य जो सलाह मशवरा हुई उसके आधार पर टीका के निष्पक्ष वितरण से संबंधित योजना बनाई गई।
और national academies of science, engineering and medicine ने भी सलाह देने से पूर्व जनसंपर्क किया और जनसंपर्क के बाद टीकाकरण के निष्पक्ष वितरण से संबंधित पहले ड्राफ्ट को जारी किया। तो भारत के लिए यह आवश्यक है कि टीका के प्राथमिकता को जब भारत तय करे तो विभिन्न विशेषज्ञों की सलाह जरूर ले, क्योंकि हम यह जानते हैं कि व्यापक टीकाकरण में भारत की सफलता सीमित है। विकसित टीका कितना असरदार होगा अभी नहीं कहा जा सकता। तो इसीलिए यह आवश्यक है कि टीकाकरण के प्राथमिकता के संदर्भ में भारत जब भी किसी निष्कर्ष पर पहुंचे तो उसमें विभिन्न क्षेत्रों के विशेषज्ञों की सलाह जरूर शामिल रहे। अब देखते हैं आज का प्रश्न। यह रहा आज का प्रश्न। प्रश्न है कि राजकोषीय घाटे में वृद्धि तब अच्छी है जब कम हो रहा हो। ए राजस्व घाटा, बी पूंजीगत घाटा, सी ए और बी दोनों, और डी इनमें से कोई नहीं। कमेंट सेक्शन में आपके जवाब का इंतजार रहेगा। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं विराम देते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.